ऑनलाइन शिक्षण में आप सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम लोग कक्षा आठवीं का इतिहास विषय पढ़ेंगे। इतिहास विषय का तीसरा पाठ है अंग्रेजी सत्ता के परिणाम। इसके पहले आपने दूसरा पाठ पढ़ा, जिसमें आपने अंग्रेज़ों के बारे में पढ़ा, किस तरह से भारत में आए व्यापारी बनकर के और अपनी सत्ता की स्थापना कर लिए। एक कंपनी की स्थापना के ज़रिए उन्होंने भारत में बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र जैसे क्षेत्रों में धीरे धीरे अपनी सत्ताओं की स्थापना की। तो चलो हम लोग इस पाठ में देखते हैं कि अंग्रेजी सत्ता के भारत में क्या परिणाम हुए, इसका अध्ययन करेंगे कि अंग्रेज़ों ने जो अपनी सत्ता स्थापित की तो उसका भारत पर क्या परिणाम हुआ, इसे इस अध्याय में पढ़ेंगे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। हमने देखा कि भौगोलिक खोजों के कारण यूरोप की सत्ताएँ भारत के तटों पर किस तरह आ पहुँची और पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज़, ये सभी सत्ताएँ भारत के बाज़ार को अपने अधिकार में कर लेने की सत्ता स्पर्धा में उतरी हुई थी। सभी जो है भारत के, की बाज़ार को अपने अधिकार में करना चाहते थे। सभी जो है यहाँ से अपना व्यापार करना चाहते थे, इसलिए उनके बीच सत्ता स्पर्धा चल रही थी। जब अंग्रेज़ भारत में व्यापार के बहाने आए, तब भारत में पहले से ही आए हुए पुर्तगालियों ने उनका कठोर विरोध किया। अंग्रेज़ों के पहले से यहाँ पुर्तगालियों, पुर्तगाली आ चुके थे। उन्होंने अंग्रेज़ों का कठोर विद्रोह किया, विरोध किया। कालांतर में अंग्रेज़ और पुर्तगालियों के बीच मित्रता के संबंध भी स्थापित हुए और दोनों के बीच का विरोध कम हो गया। परंतु भारत पर अपना वर्चस्व स्थापित करने की स्पर्धा में अंग्रेज़ों को फ्रांसीसी, डच और स्थानीय सत्ताधीशों के विरोध का सामना करना पड़ा। अंग्रेज़ों को अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए, अपनी, अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए फ्रांसीसी, डच और स्थानीय सत्ताधीशों यानी भारतीय राजाओं के साथ जो है उन्हें विरोध करना, विरोध के विरोध का सामना करना पड़ा। अंग्रेज़ और मराठे मुंबई अंग्रेज़ों का पश्चिमी भारत का प्रमुख केंद्र था। इसके आसपास के प्रदेश को अपने अधिकार में कर लेने का अंग्रेज़ों का प्रयास था, परंतु इस प्रदेश पर मराठों की बड़ी मज़बूत पकड़ थी। माधवराव पेशवा की मृत्यु के पश्चात पेशवा पद की लालसा में आकर उनके चाचा रघुनाथ राव ने अंग्रेज़ों से सहायता मांगी। इस प्रकार मराठों की राजनीति में अंग्रेज़ों का प्रवेश हुआ। उन्नीस सौ सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी से लेकर के 1818 ईस्वी के बीच मराठा और अंग्रेज़ों के बीच तीन युद्ध हुए, तीन बार युद्ध हुए। प्रथम युद्ध में मराठा सरदारों ने एकजुट होकर के अंग्रेज़ों का सामना किया, परिणामतः मराठ मराठों की विजय हुई। सत्रह सौ बयासी ईस्वी में सालबाई की संधि हुई और अंग्रेज़ मराठा के बीच चल रहा यह प्रथम युद्ध समाप्त हो गया। सहायक सेना सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलस्ली भारत में गवर्नर जनरल के रूप में आया। संपूर्ण भारत पर अंग्रेज़ों का वर्चस्व स्थापित करना उसकी नीति थी। इसके लिए उसने अनेक भारतीय सत्ताधीशों के साथ सहायक सेना के समझौते किए। इस समझौते के अनुसार भारतीय सत्ताधीशों को अंग्रेज़ी सेना की सहायता का आश्वासन दिया गया, परंतु इस सहायता के लिए कुछ शर्तें भी रखी गई। उन्होंने भारतीय सत्ताधीशों के साथ सहायक सेना की समझौते किए। इस समझौते के अनुसार भारतीय सत्ताधीशों को अंग्रेज़ी सेना की सहायता का आश्वासन दिया गया, लेकिन इस सहायता के बदले कुछ शर्त भी रखा उसने। इन शर्तों के अनुसार भारतीय राजाओं को उनके राज्य में अंग्रेज़ों की सेना रखनी होगी। इस सेना की व्यय हेतु नगद राशि अथवा उतनी आय का प्रदेश कंपनी को देना होगा। ये शर्त रखी। दूसरा, भारतीय शासक अन्य सत्ताधीशों के साथ अंग्रेज़ों की मध्यस्थता से ही संबंध स्थापित करेगा। कोई भारतीय शासक दूसरे भारतीय शासक के साथ अगर संबंध स्थापित करना चाहता है तो इसकी मध्यस्थता अंग्रेज़ों के द्वारा की जाएगी, तभी संबंध स्थापित हो सकेगा। अपने दरबार में अंग्रेज़ों का रेजिडेंट यानी प्रतिनिधि रखना होगा। सभी सत्ताधीशों को अपने दरबार में अंग्रेज़ों का प्रतिनिधि रेजिडेंट रखना होगा। भारत के अनेक सत्ताधीशों ने इस संधि को स्वीकारा।
और अपनी स्वतंत्रता को खो बैठे। इस तरह से बहुत सारे भारतीय सत्ताधीशों ने अंग्रेज़ों की संधि को स्वीकार किया और अपनी स्वतंत्रता खो बैठे, यानी अंग्रेज़ों के अधिकार में वो आ गए। 1802 ईस्वी में बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेज़ों के साथ सहायक संधि की। यह संधि बसई की संधि के रूप में भी प्रसिद्ध हुई, परंतु यह संधि अनेक मराठा सरदारों को स्वीकार नहीं थी। फलस्वरूप अंग्रेज़ और मराठों के बीच दूसरा युद्ध हुआ। इस विजय के पश्चात अंग्रेज़ों का मराठी राज्य में हस्तक्षेप बढ़ने लगा। यह हस्तक्षेप बाजीराव द्वितीय को असह्य हुआ, अतः बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की। इस युद्ध में उसकी पराजय हुई। 1818 ईस्वी में उसने आत्मसमर्पण किया। इस बीच मुगलों की राजधानी प्रत्यक्ष में दौलतराव शिंदे के अधिकार में थी। शिंदे की सेना को पराजित कर जनरल लेक ने मुगल शासक को बंदी बनाया और हिंदुस्तान पर विजय पा ली। मुगल शासक को बंदी बनाने के बाद वह हिंदुस्तान पर विजय प्राप्त कर ली। छत्रपति प्रताप सिंह, ये छत्रपति प्रताप सिंह हैं। पेशवाई का अस्त, अस्त हुआ। धीरे धीरे आपने देखा कि पेशवाई समाप्त हुई। पेशवाई का अस्त हुआ, फिर भी सतारा के छत्रपति प्रताप सिंह गद्दी पर थे। अंग्रेज़ों ने छत्रपति प्रताप सिंह के साथ संधि कर ली और ग्रांट डफ नामक अधिकारी को उनके राज्य प्रशासन में सहायता करने हेतु नियुक्त किया, परंतु कालांतर में उन्हें गद्दी से पदच्युत करके काशी में रखा गया। उन्हें गद्दी से हटा दिया गया, काशी में रखा गया और वहीं पर उनकी अठारह ईस्वी में मृत्यु हो गई। क्या आप जानते हैं? कुछ चीज़ें हैं जिसको जानकारी आपकी होना चाहिए। तो छत्रपति प्रताप सिंह ने सतारा शहर में यवतेश्वर मंदिर के पीछे और महादरा में तालाबों का निर्माण करवाया और उन तालाबों का पानी शहर में ले आए। शहर में सड़कें बनवाई, सड़कों के दोनों ओर पेड़ लगवाए। लड़के लड़कियाँ संस्कृत, मराठी, अंग्रेजी सीखें, इसके लिए विद्यालय का निर्माण करवाया। वहीं पर वहीं पर एक छापाखाना प्रेस खुलवाया और अनेक उपयोगी ग्रंथ छपवाए। अठारह ईस्वी में उन्होंने राजनीति विषयक सभा नीति नामक एक ग्रंथ लिखो लिख कर छपवाया। उन्होंने सतारा से महाबलेश्वर तक, प्रतापगढ़ तक की सड़क बनवाई। वही सड़क आगे महाड़ तक ले जाई गई। छत्रपति प्रताप सिंह प्रतिदिन दैनंदिनी डायरी लिखा करते थे। ये छत्रपति प्रताप सिंह की विशेषता है जो आपको जानना चाहिए। छत्रपति प्रताप सिंह के प्रमुख प्रशासक रंगो बापूजी गुप्ते ने इंग्लैंड जाकर इस अन्याय के विरुद्ध गुहार लगाई, परंतु न्याय मांगने के उनके प्रयास विफल हुए। आगे चलकर लॉर्ड डलहौजी ने उत्तराधिकारी अधिकार दत्तक विधान अस्वीकार कर दिया। आगे चलकर लॉर्ड डलहौजी ने उत्तराधिकारी अधिकार यानी दत्तक विधान अस्वीकार कर अठारह ईस्वी में सतारा का राज्य हड़प लिया। यानी कोई जो है किसी राजा के पास उसका खुद का बेटा नहीं होता था तो दूसरे को दत्तक लेकर के वो राज्य देता था, लेकिन अंग्रेज़ों ने इसे स्वीकार कर दिया उत्तराधिकारी कानून को। और जिस राजा के पास कोई संतान नहीं होती थी, उत्तराधिकारी नहीं होता था, उसकी सत्ता को हड़प लेते थे। तो अंग्रेजी सत्ता के भारत पर क्या परिणाम हुए देखते हैं। दोहरी शासन व्यवस्था। रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल में दोहरी शासन व्यवस्था प्रारंभ की। कंपनी ने राजस्व इकट्ठा करने का कार्य अपने हाथ में रखा तथा शांति और व्यवस्था बनाए रखने का कार्य बंगाल के नवाब को सौंपा। इसी को दोहरी शासन व्यवस्था कहते हैं, यानी पैसा लेने का काम कंपनी करती थी और जो राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखने का काम नवाब करते थे। दोहरी शासन व्यवस्था के दुष्परिणाम कालांतर में दिखाई देने लगे। सामान्य जनता से कर के रूप में वसूल किया गया पैसा कंपनी के अधिकारियों ने अपनी जेब में दबाया। भारत में व्यापार करने का एकाधिकार केवल ईस्ट इंडिया कंपनी को प्राप्त था। अतः इंग्लैंड के कई व्यापारी इस कंपनी के प्रति ईर्ष्या रखते थे। भारत में चल रहे कंपनी के प्रशासन पर इंग्लैंड में आलोचना होने लगी। तब कंपनी के प्रशासन पर नियंत्रण रखने हेतु इंग्लैंड के पार्लियामेंट ने कुछ महत्वपूर्ण कानून बनाए। पार्लियामेंट द्वारा बनाए गए कानून, कौन से कानून इंग्लैंड की पार्लियामेंट में बनाए गए जो कि कंपनी पर लागू किए गए? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल का पद दिया गया। इस एक्ट के अनुसार Lord Warren Hastings governor general बना।
उसे मुंबई और मद्रास, चेन्नई प्रांतों की नीतियों पर नियंत्रण रखने का अधिकार प्राप्त हुआ। उसकी सहायता करने के लिए चार सदस्यों की समिति का भी गठन किया गया। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में भारत के विषय में पिट का कानून पारित हुआ। कंपनी द्वारा भारत में चलाई जा रही शासन व्यवस्था पर पार्लियामेंट पर पार्लियामेंट का नियंत्रण रखने हेतु एक अस्थायी स्वरूप की नियंत्रण परिषद गठित की गई। इस परिषद को कंपनी द्वारा भारत में चलाई जा रही शासन व्यवस्था के विषय में आदेश देने का अधिकार दिया गया। अठारह सौ तेरह ईस्वी, अठारह से अठारह सौ तैंतीस ईस्वी और अठारह सौ तिरपन ईस्वी में कंपनी की शासन व्यवस्था में फेरबदल करने वाले कानून पार्लियामेंट में बनाए गए। इस प्रकार कंपनी के प्रशासन पर ब्रिटिश सरकार का अप्रत्यक्ष नियंत्रण आ गया। जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी, उस पर ब्रिटिश सरकार का अप्रत्यक्ष रूप से प्रशासन यानी शासन नियंत्रण आ गया। अंग्रेजी सत्ता के आगमन के पीछे पीछे भारत में नई प्रशासनिक प्रणाली रूढ़ हो गई। प्रशासनिक नौकर तंत्र, सेना, पुलिस बल और न्याय प्रणाली अंग्रेजों के भारत में चलाए जा रहे प्रशासन के प्रमुख आधार स्तंभ थे। प्रशासनिक नौकर तंत्र सिविल सर्विसेज। भारत में अंग्रेजी सत्ता को सुदृढ़ बनाने के लिए अंग्रेजों को नौकर तंत्र की आवश्यकता थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने नौकर तंत्र का निर्माण करवाया। प्रशासनिक नौकर तंत्र अंग्रेजी शासन व्यवस्था का महत्वपूर्ण घटक बना। कंपनी के अधिकारी निजी व्यापार नहीं करेंगे, ऐसा उसने नियम बनाया। इसके लिए उसने अधिकारियों के वेतनों में वृद्धि की। उसने प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से अंग्रेजों के अधिकार वाले प्रदेशों का जिले के अनुसार विभाजन किया। जिलाधिकारी, कलेक्टर जिला प्रशासन का प्रमुख था। राजस्व इकट्ठा करवाना, न्याय प्रदान करना, कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना उसके महत्वपूर्ण दायित्व थे। अधिकारियों की भर्ती इंडियन सिविल सर्विसेज आईसीएस प्रतियोगिता परीक्षाओं द्वारा की जाने लगी। सेना और पुलिस बल भारत में अंग्रेजों के अधिकार वाले प्रदेश की रक्षा करना, नए प्रदेशों को हथिया लेना, जीत लेना, भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध होने वाले विद्रोह का दमन करना सेना के कार्य थे। देश में कानून और व्यवस्था बनाए रखना पुलिस बल का कार्य था। न्याय प्रणाली कैसी थी?
इंग्लैंड में प्रचलित न्याय प्रणाली के ढर्रे पर अंग्रेज़ों ने भारत में नई न्याय प्रणाली स्थापित की। प्रत्येक ज़िले में असैनिकी अर्थात नागरिकों के मुकदमे के लिए दीवानी न्यायालय और फौजदारी आपराधिक मुकदमों के लिए न्यायालय स्थापित किए गए। उनके निर्णयों पर पुनर्विचार करने के लिए उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। इस तरह से न्याय व्यवस्था स्थापित की गई। कानून के सम्मुख सभी समान यानी विधि शासन। पूर्व समय में भारत में अलग अलग स्थानों पर अलग अलग कानून प्रचलित थे। न्याय प्रदान करने में जातियों के अनुसार भेदभाव किया जाता था। लॉर्ड मैकाले ने नेतृत्व में लॉर्ड मैकाले के नेतृत्व में स्थापित की गई विधि समिति ने कानून की संहिता तैयार की। संपूर्ण भारत में एक ही कानून लागू किया गया। कानून के सम्मुख सभी समान हैं, यह सिद्धांत अंग्रेज़ों ने रूढ़ कर दिया, यह भारत में लागू कर दिया। इस प्रणाली में भी कुछ दोष थे। यूरोपीय लोगों के मुकदमे चलाने के लिए स्वतंत्र न्यायालय थे और विभिन्न कानून थे। नए कानून आम लोगों की समझ से परे थे। न्याय पाना साधारण लोगों के लिए बहुत खर्चीली बात थी। मुकदमे में कई वर्षों तक चलते रहते थे। मुकदमे कई सालों तक चलते रहते थे, इसलिए न्याय पाना भी बहुत मुश्किल था, बड़ा खर्चीला था। अंग्रेज़ों की आर्थिक नीतियाँ प्राचीन समय से भारत पर आक्रमण होते रहे हैं। अनेक आक्रमणकारी भारत में अस्थायी रूप से बस गए। वे भारतीय संस्कृति में घुल मिल गए। यद्यपि उन्होंने यहाँ शासन किया, फिर भी भारत की अर्थव्यवस्था में मूलभूत परिवर्तन नहीं किए। अंग्रेज़ों के विषय में ऐसा नहीं हुआ। इंग्लैंड आधुनिक राष्ट्र था। औद्योगिक क्रांति होने से वहाँ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था रूढ़ हो गई थी। इस व्यवस्था के लिए पोषक ऐसी अर्थव्यवस्था उन्होंने भारत में प्रचलित की। परिणामतः इंग्लैंड को आर्थिक लाभ हुए, परंतु भारतीयों को आर्थिक शोषण होने लगा। अंग्रेज़ों का तो लाभ हुआ, लेकिन भारत का नुकसान हुआ, भारतीय लोगों का आर्थिक शोषण होने लगा। भू राजस्व यानी लगान जिसको कहते हैं, विषयक राजनीति की कौन सी नीति बनाई गई। अंग्रेज़ी शासन प्रारंभ होने से पूर्व देहात की अर्थव्यवस्था आत्मनिर्भर थी। हमारे देश में जो लोग गाँव में रहते थे उसको देहात कहते हैं। तो देहात की अर्थव्यवस्था आत्मनिर्भर थी, सभी आत्मनिर्भर थे। कृषि और अन्य उद्योगों द्वारा गाँव की आवश्यकताएँ गाँव में ही पूरी हो जाती थी। भू राजस्व राज्य की आय का प्रमुख मुख्य स्रोत था।
भू राजस्व से ही राज्य की आमदनी होती थी, यही मुख्य साधन था आय का। तो अंग्रेज़ों के पूर्व समय में फ़सलों के अनुसार लगान निर्धारित किया जाता था। फ़सल अच्छी न होने पर लगान में छूट मिल जाती थी। राजस्व मुख्य रूप से अनाज के रूप में स्वीकार किया जाता था। यदि लगान अदा करने में विलंब भी हो जाए तब भी किसानों से उनकी भूमि छीन नहीं ली जाती थी, भूमि नहीं छीनी जाती थी। फ़सल के अनुसार लगान लगाई जाती थी और अगर किसान विलंब करता था राज लगान देने में तो भी उनकी भूमि छीन नहीं, छीनी नहीं जाती थी। पहले भारत में यह व्यवस्था थी। आय में वृद्धि लाने हेतु अंग्रेज़ों ने राजस्व प्रणाली में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। अंग्रेज़ों ने भूमि का मापन करके भूमि के क्षेत्रफल के अनुसार लगान का निर्धारण किया। लगान नगद राशि में और निश्चित समय में अदा करने हेतु कड़ाई बरती जाने लगी। इन पैसे के रूप में, नगद के रूप में लगान ली जाएगी और कड़ाई भी बरती जाने लगी। नियम बनाया गया कि लगान निर्धारित समय के भीतर अदा न किए जाने पर किसानों की भूमि सरकार द्वारा अधिग्रहित यानी जब्त कर ली जाएगी। अंग्रेज़ों की राजस्व इकट्ठा करने की प्रणाली भारत के विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग थी। सर्वत्र किसानों का शोषण ही होता था। नई भू राजस्व व्यवस्था के दुष्परिणाम क्या हुए, दुष्प्रभाव क्या हुए? नई भू राजस्व व्यवस्था के दुष्प्रभाव ग्रामीण जीवन पर हुए। किसान उन दामों में अपनी फ़सल बेचने लगे जिन दामों में लगान भरा जा सके। व्यापारी और अढ़तिये उचित दामों से भी कम मूल्य पर उनकी उपज खरीदने लगे। समय पड़ने पर किसानों को लगान भरने के लिए साहूकार के पास अपने खेत गिरवी रखकर कर्ज लेना पड़ता था। फलस्वरूप किसान कर्जदार बन गए। कर्ज न लौटाने पर उन्हें अपने खेत बेचने पड़े। सरकार, जमींदार, साहूकार, व्यापारी किसानों का शोषण करने लगे, करते थे। कृषि व्यापारीकरण। पहले किसान मुख्यतः खाद्यान्न उगाता था। इस खाद्यान्न का उपयोग किसान घरेलू उपयोग और गाँव की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए करता था। अब अंग्रेज़ सरकार कपास, नील, तंबाकू, चाय जैसी नकदी फ़सलों को प्रोत्साहन देने लगे। खाद्यान्नों की उपज लेने की अपेक्षा अधिक लाभ प्राप्त करा देने वाली व्यापारिक अथवा नकदी फ़सलें लेने पर बल दिया जाने लगा। इस प्रक्रिया को कृषि का व्यापारीकरण कहते हैं। इस तरह से कृषि का भी व्यापारीकरण हो गया नकदी फ़सलें पैदा करवा करके। अकाल 1860 ईस्वी से 1900 ईस्वी के बीच भारत में बड़ी मात्रा में अकाल की स्थितियाँ उत्पन्न हुई, परंतु अंग्रेज़ी, अंग्रेज़ शासकों ने अकाल निवारण हेतु पर्याप्त प्रयास नहीं किए, साथ ही जलापूर्ति की योजनाओं पर पर्याप्त व्यय भी नहीं किए।
परिवहन एवं संचार व्यवस्था में सुधार। अंग्रेज़ों ने व्यापार वृद्धि और प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से भारत में परिवहन और संचार की आधुनिक सुविधाएँ निर्माण की। उन्होंने कोलकाता और दिल्ली को जोड़ने वाले राजमार्ग का निर्माण करवाया। अठारह ईस्वी में मुंबई ठाणे रेल मार्ग का मार्ग पर रेलगाड़ी दौड़ने लगी। इसी वर्ष टेलीग्राम यंत्र द्वारा संदेश भेजने की व्यवस्था अंग्रेज़ों ने भारत में प्रारंभ की। इस व्यवस्था द्वारा भारत के प्रमुख नगर तथा सैनिकी स्थान एक दूसरे के साथ जोड़े गए। इसी भांति ये जो है मुंबई और ठाणे रेल है जो कि अठारह सौ तिरपन में दौड़ी थी ये रेलगाड़ी। तो इसी तरह अंग्रेज़ों ने डाक व्यवस्था का भी प्रारंभ किया। इन सभी सुधारों के भारतीय समाज जीवन पर दूरगामी परिणाम हुए। देश के विभिन्न क्षेत्रों के लोगों के बीच पारस्परिक संपर्क बढ़ा। परिणामतः उनके बीच एकता की भावना में वृद्धि होने होने में सहयोग मिला, यानी उनकी में अंदर एकता की भावना का विस्तार हुआ। भारत के पुराने उद्योग धंधों का ह्रास। भारत में जो पुराने उद्योग धंधे थे, उनका किस तरह से ह्रास हुआ? भारत से इंग्लैंड जाने वाले माल पर अंग्रेज़ सरकार ज़बरदस्त कर वसूल करती थी। इसके विपरीत इंग्लैंड से भारत में आने वाले माल पर बहुत कम कर लिया जाता था। इस तरह इंग्लैंड से आने वाला माल यंत्र द्वारा निर्मित होता था। परिणाम स्वरूप उस माल का उत्पादन बड़ी मात्रा में और कम लागत में होता था। ऐसे सस्ते माल के साथ प्रतिद्वंदिता करना भारतीय कारीगरों को कठिन सिद्ध हुआ। परिणामतः भारत के व्यापारिक उद्योग धंधे बंद हो गए और अनेक श्रमिक बेरोजगार हो गए। भारत में नए उद्योग धंधों का विकास हुआ। अंग्रेज़ सरकार का समर्थन, प्रबंधन का अनुभव और पूंजी जैसी बातों का अभाव होने से भारतीय उद्योजक बड़ी संख्या में आगे नहीं आ पाए। फिर भी ऐसी अनेक बाधाओं पर विजय पाकर कई भारतीयों ने उद्योगों का निर्माण भी किया। अंग्रेज़ों के आगे भारतीय टिक नहीं पाए, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने ऐसा जो इन बाधाओं को दूर करके जो उद्योग का निर्माण किया। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में कावसी नाना भाव दावर ने मुंबई में पहली कपड़ा मिल शुरू की। आप जानते हैं कि मुंबई जो है कपड़ा मिलों के लिए ही प्रसिद्ध है। तो ये पहली मिल जो है भारतीय, हमारे भारतीय जो है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में कासव जी नाना भाव दावर ने मुंबई में पहली कपड़ा मिल शुरू की थी। अठारह सौ पचपन ईस्वी में बंगाल के रिसरा में पटसन की पहली मिल प्रारंभ हुई।
1907 ईस्वी में जमशेद जी टाटा ने जमशेदपुर में Tata iron and steel company का इस्पात निर्माण का कारखाना स्थापित किया था। ये हैं जमशेद जी टाटा, जिसको जानते हैं टाटा कंपनी, टाटा का हर सामान आपके सामने आता है। वो जो है ये जमशेद जी टाटा ने टाटा कंपनी शुरू की थी। भारत में कोयला, खनिज धातुएँ, चीनी, सीमेंट और रासायनिक पदार्थों जैसे उद्योगों का भी प्रारंभ हुआ। सामाजिक और सांस्कृतिक परिणाम। 19वीं शताब्दी में यूरोप में मानवतावाद, विचारवाद, लोकतंत्र, उदारतावाद जैसे नए मूल्यों पर आधारित नए युग का अवतरण हुआ था। पश्चिमी विश्व के इस परिवर्तन की प्रतिक्रिया भारत में होना स्वाभाविक था। अंग्रेज़ों को प्रशासन चलाने के लिए भारतीय समाज को भली भांति जानना आवश्यक था। इसके लिए उन्होंने यहाँ की परंपराएँ, इतिहास, साहित्य, कलाएँ तथा यहाँ का संगीत, पशु पक्षी का भी अध्ययन करना प्रारंभ किया। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में अंग्रेज़ अधिकारी विलियम जोन्स ने कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ़ बंगाल संस्था की स्थापना की। जर्मन विचारक मैक्स मूलर भारतीय धर्म, भाषा और इतिहास का गहन अध्येता था। इन उदाहरणों द्वारा हमें हमें भी अपने धर्म, इतिहास और परंपराओं का अध्ययन करना चाहिए। यह बोध नवशिक्षित भारतीयों में उत्पन्न होने लगा। इस तरह से भारतीय लोग भी अध्ययन करने लगे। अंग्रेज़ों ने भारत में नए कानून बनाए। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड बेंटिक ने सती प्रथा पर रोक लगाने का कानून बनाया। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने विधवा पुनर्विवाह कानून बनाया। इसको हम भारतीय सुधार भी कह सकते हैं। ये कानून धर्म सुधार की दृष्टि से सहायक सिद्ध हुए। प्रशासन चलाने के लिए अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ी शिक्षा प्राप्त भारतीयों की आवश्यकता थी। लॉर्ड मैकाले की सिफारिश के अनुसार 1835 ईस्वी में भारत में अंग्रेज़ी शिक्षा का प्रारंभ हुआ। नई शिक्षा द्वारा नए पश्चिमी विचार, आधुनिक सुधार, विज्ञान और तकनीकी विज्ञान से भारतीयों को परिचित कराया गया। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कोलकाता, मुंबई, मद्रास, चेन्नई में विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। पश्चिमी शिक्षा प्राप्त मध्यम वर्ग ने भारत में सामाजिक पुनर्जागरण आंदोलन का नेतृत्व किया बाद में। तो इस तरह से भारत में कुछ अच्छे काम भी हुए जो कि आज तक दिख रहे हैं और कुछ जो है अंग्रेज़ों द्वारा कार्य ठीक नहीं थे, लेकिन कुछ सुधार भी हुए जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आज भी उनका असर है, आज भी हम उसको देख सकते हैं। तो इस तरह से आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। धन्यवाद।